हाई फ्रेंज मैं हूँ बिराज और आपको स्वागत है मेरे इस क्रिकेट वर्लकप की स्पेशल सिरीज में जहां मैं रिभ्यु कर रहा हूँ मेरी टॉप फाइबरेस टीम की जो इस साल क्रिकेट वर्लकप को जीच सकती है इससे पहले मैंने इंग्लेन क्रिकेट टीम और यह जानलेते हैं आफिर क्या क्या स्टेंट और वीक्नेस को सामना करना करने पड़ेगा इस वर्लकप को जीतने के लिए तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं हएए पहसिले क्रिकेट टीम अपनी इस वजर्ल कॉपकि के सुर्वात करेंगी एक जुन 2019 को अफगानिस्तान के विरूद् उसके बाद 6 तारीक को खेलेंगी वे इन्डिया के विरूद्, उसके बाद 12 तारीक को खेले इंग्लेंड के विरूद 29 तारिक को भीरेंगी अपने आर्क्राइबल न्यूजी लेंड के विरूद और उसके बाद अपने लिग फेज की तो समाप्ति करेगी वह करेगी छे जुलाइड 2019 को साउथ आफ्रिका के विरूद तो इस तरह ऑस्टेलिया अपने लिग फेज में न करेंड यह तो चली पहले जान लेते हैं आके वह पंदर खिलारी हैं करेंड रिप्रेजущ लए विरुद संब्सक्राइट करेंस सबसे पहले एर्रण फिर टे विडर नर स्टीव स्मीथ उसके बाद उसके बाद सॉन मार्स सॉन मार्स के बाद आते है ग्लेंट मैक्स्वेल ग आपके पैट कमिन्स और पैट कमिन्स के बाद आते हैं एक लोटे स्पिनर एडम जांपा और जो चार एक्स्टा खिलारी जो ऑस्टेलिया को के साथ चल रहे हैं इस वर्लकाप में और टीम स्क्वाट को पूरा कर रहे हैं वो है के रिचार्ट सन उसके बाद है नेथान लायन आपके जैसन बहरेंडोफ और जैसन बहरेंडोफ के बाद है एक मात्र जो बैस्मेन इन सभी के चारों की लिस्ट में वह है उस्पार ख़आ जा तो मेरे हिसाब से ओस्टेलिया क्रिकेट टीम एक कॉंपलीट पेकेज है इस क्रिकेट वर्लकाप के लिए तो और जो टीम जा जानने लेते हैं आखिर क्या क्या स्थेंद थे शोष्लेड की सबमें से बड़ी च्टेंद है उनकी व्र क1006 तरह से अगर हम सकते हैं कि अगर एक्स्प्रियेंस है और से मैक्सिमन नमबर और मेंबर से जिन्होंने पहले से वर्लक जीता हुआ है तो वह अस्टेitudshemidT वह है इस तरह से अगर सबसे बर हैं के बारे में बात करें तो अस्टे saturation Cricket team के पास सबसे बर हैं उनकी वर्लक जीतने का एक्सप्रेयंस और उनकी वर्ल कब जितने की मेंटेलिटी सेकेंड डिस्टेंट है डेविड वारनार और इस्टीव इस्मीत को जैसे पता ही है बॉल्ल टेम्परिंग के केस में एक साल के लिए प्रतीबन लग गया था उन पर लेकिन एक साल का प्रतीबन पुरा करने के बाद उन दोनों वापसी कर ली है और डेविद वापसी की जो बेटिंग जो बेटिंग है वो सभी को पता ही है किस तरह की है तो इस तरह से ऑस्टेलेंग क्रिकेट टीम पिछले तीन या चान महिनों से काफी स्टेबल दिखी रही थी उन लोगों के ना होने पर भी लेकिन आप उनकी वापसी से ऑस्टेलेंग क्रिकेट टीम और भी ज्यादा हो गई है तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि डेविद वाणर और इस्टीव स्मित की वापसी ऑस्टेलेंग क्रिकेट टीम की एक सबसे बढ़ी पेस्टी होई किसी भी टीम के लिए तो इस हिसाब से अगर मीचल स्टाग, नाथन कुंटल नील और पैट कॉमिंज कुछ भी अच्छा बोलिंग कर लेते हैं तो ऑस्टेलिया क्रिकेट टीम स्योर सोट इस वाल कप में बहुती बड़ी दावेदारी पेस कर सकता है यह तो थी विकनेस से ऑस्टेलियन क्रिकेट टीम की कप्टान, एरॉन फिन्स इस साल के ऑस्टेलियन क्रिकेट टीम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एजक कप्टान जिस क्रिकेट वर्ल कप में तो और एरॉन फिन्स का जो कैप्टान सीब रिकोर्ड है वो काफी घटिया है पिछले दो सबसे बड़ी weakness के तौर पर हम कह सकते हैं इस औस्टेलिया के लिए दूसरी दूसरी जो weakness इस औस्टेलिया क्रिकेट टीम में दिखाए देती है वो है कोई भी एक ऐसा spinner नहीं है जिसको हम quality spinner के तौर पर कह सकते हैं नाथन लियन और एडम जमपा को एज़े spinner लिया गया है इस औस्टेल क्रिकेट टीब में और में ग्लैन मेक्सवेल भी थोड़ी गेंबाजी कर लेते हैं कुछ मैसों में वो गेंबाजी करेंगे भी लेकिन अगर quality spinner की केटगरी में उनकी गिंती करें तो एडम जमपा नेथन लियन और ग्लैन मेक्सल कही भी नहीं टिकते हैं और जैसे की हमें पता ही है इंगलेंड की जैसे जैसे वर्लकप चलती रहेगी इंगलेंड की धिमी होती रहेगी और spinners को मदद मिलती रहेगी तो इस तरह से जैसे जैसे तोनामेंट आगे बढ़ता रहेगा ऑस्टेलिया को quality spinners की कमी खेलेगी खेलेगी इस क्रिकेट वर्लकप में और तिस्री वीक्नेस से स्टीव स्मीट और डेविद वर्नर की वापशी डेविद वापशी को जिस तरह से ह हम एजे वीक्नेस भी देख सकते हैं इस उस्टेलियंग क्रिकेट टीम की स्टीव स्मीट और डेविद वर्नर की वापशी ने ऑस्टेलियंग क्रिकेट टीम की जो लास्ट तीन या चार महीने में जो कॉंबिनेशन बैठी थी उसे अनस्टेबल कर दिया जिसके चलते पीट लाइजे ओपे ना डेविद वर्नर की वापशी हो सके तो इस तरह से यह भी एफेक करेगा ऑस्टेलियंग क्रिकेट टीम की जो टीम मेंटेलिटी है उस पर यह थी स्टेंथ और विकनेश इस ऑस्टेलियंग क्रिकेट टीम की चलिए अब हम बाते कर लेते हैं आखिर क्या क ज़या ओपरफॉणिटी मिलेगी और स्टेलियंग क्रिकेट टीम के प्ले डिखाने की अपने परफॉमेंस के जरिए पुरे वर्ल को दिखाने की सबसे पहले आपर एप्षुनिटी मिलेगी आरं बिन जैसे कि मैंने पहले ही बता आया एर लान की क्येप्टंशिप इतनी अ अच्छा परफोर्फोर्मेंस कर सकते हैं उस्री अपरचुनिटी मिलेगी स्टीव स्मित और डेवीद वाणर को स्टीव स्मित और डेवीद वाणर एक साल के प्रतिबन के बाद ऐस्टेलिंग क्रिकेट्टीम में वाफ्सिकर है तो सब की निगाहे उन दोनों पर ही होगी क्य लिया के लिए तो डेविद वार्णर और स्टीव स्मीद के पास ही है उनको अपनी केपाबिलिटी और उनको अपनी बेटिंग फिर से पुरे वाल के सामने दिखाने की कि उनकी धार अभी तक खतम नहीं हुई है और तिसरी ऑपरचुनिटी मिलेगी ग्लेन मैक्सवेल और मार के साथ साथ भूलिंग भी करेंगे मारकस तोईनिस और मेक्लेन मैक्सवेल अच्छे बल्ले बाज है लेकिन गेन बाज के तोर पर उन्हें हम नहीं कह सकते है कि वह क्वालिटी गल गेन बाज है लेकिन फिर भी अगर वह काम चला अपनी गेन बाजी से थोड़े विकेस ले ंच्छे या फिर रनों में फोड़ी पतिबं लगा दे इस क्रिकेट वॉल्ल कप में तो उनके पास भी उपरचुनिटी है एस वर्ल कप में उभरने की यह थी वो अपरचुनिटी जो और प्लियर्ज को मिलेगी इस क्रिकेट वॉल्लकप में अपने परदसन के जरी पुरे विश्व को दिखाने के लिए तो चलिए अब हम बाते कर लेते हैं आखिर कौन-कौन से ट्रेक्ष इस उसलेंग क्रिकेट करने पड़ेंगी अगर उन्हें इस क्रिकेट वर्लकप को जीतना है तो उसले को जीतने के लिए मेंली दूरी थ्रेट का समना करना पड़ेगा पहले तो इंग्लेंड क्रिकेट टीम से और दूसरी भारते क्रिकेट टीम से लेकिन जो सबसे बरी त्रेस मेरे हिसाब से क्रिकेट वर्लकप के सबसाब से अस्टेलिया को इस क्रिकेट वर्ल कप को जीतना है तो उनको इंग्लेंड क्रिकेट टीम और भारते क्रिकेट टीम को अपने राष्टे से हटा नहीं परेगा और अगर इंग्लेंड और इंडिया के साथ अस्टेलिया अच्छा परफर्म करती है उनके प्लेया अच्छा परफ के हिसाब से काफ़ी अच्छी और काफ़ी बढ़िया है तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं कि और यह ती मेरी सोट एनलाइस ऑस्टेलियान क्रिकेट टीम की आसा है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी तो प्लीज मैंने चैनल को लाइक और सब्स